आज हम गारलिक पालक पनीब बनाएंगे बहुत मज़े का बनता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखें पालक मैंने एक किलो ली है और इसको हम अच्छे से दूओके साफ करेंगे पहले हम इसके जितने भी यह मोटे मोटे डंटा लेंगे इसको हम तोड़ के निकाल देंग आज पालक को बहुत अच्छे दरीबसे दूए हैं दो तीन पानी में क्योंके इसके अंदर जो है थोड़ा से नमा करण किया है मैंने इसके अंदर तो जब अगर आप पका लेंगे मिठी वाला पालक तो इसके इंदर आपके मूह में अच्छा नहीं लगेगा इसका डेस्क तो इसलिए खास खया लगे देगे को फुलते पानी में अब मैं इसको डाल दूँगे इसको हम चार से 5 मिनट तरी बलांच कर लेंगे पालक को इसको जादा नहीं पकाना है इसको बस ती चार मिनट तक हम इसको बलांच करेंगे उसके बाद जो इस पानी निकाले को ठेड़े पानी में इसको डाल देंगे ताकि इसका कलर खराबना हो और इसका कुटिंग प्रोसेस भी खतम हो गए लिए को उसके बड़ा फैट करी खं पालक डाल देंगे ताकि इसका कलर खराब नहीं होगा इस तरह से और अगर आप इसको बलांच करके ऐसी छोड़ देंगे तो आपकी बलांच कर गलत हो जल्दी खराब हो जाएगा तो प्रीन जो होती है पालक पीसने के बाद पूर चीज नहीं रहेगी अब इसको पालक प्राइब देगी तो नहीं होती है जाएगा तो इसको ब्ली आपके अब ना बहुत जादा है ना होगत जाए चार से पांच सरी में चमेंस मैं तो प्रिस साबुत लालमच अट करें इसके अंदर वर्टी स्पून जीरा एट की है मैंने इसके अंदर और यह मैंने 20-22 लेसन के जबे मैंने बालिक पाइंड करें इसको मैंट करेंगे इसके बालक में गार्लिक परीज बना रहा है वह इसको प्राइब कर लेंगे अच्छे से बहुत ज़्यादा मसाले नहीं जाएंगे इसके लाल पीसी में नहीं जाएगी इसमें बिल्कुल तो टी स्पून बेरके मैंने बारीक गटी हरी मिट ने डाली है अधरक लेसन का पेस् अधरक लेसन का गच्छा पर खता मुझाए अब इसके अंदर के माड़ एक में इसके माड़ का मीडियम साइस का नमक एड़ के आए मैंने कि माट वाह च्छे से पूंडेंगे नाके इसके माटर जो है कल जाए बिल्कु टुल मना पालक चान दार इसके अधर पानी आड़ क तक वजीद गल जाए टिमाटर अच्छे से, वट टेविक स्पून रिया पॉडर एड़ किया है, इसके अंदर वन टी स्पून सीरा पॉडर एड़ किया है, इसके अंदर इसी लाल मेर्च और हल्दी नूरों नहीं जाएंगे, इसके अंदर वन्ना बालक तरीया का कलर पूरा इसे मिक्स करेंगे, और थोड़ा सा इसको पूल रहेंगे, ताकि अची से पत जाए, बालक वैसे भी हमने ब्लांच कर लिए, तो हाफ ड़न को हो जाए, इसको थोड़ सा कवर कर दिया है, मैंने ताकि जो है, इसके छीने ना उड़े, तेकि अची से पत जाएंगे, इसके इतनी हमें कंसिस्टेंसी चाहिए, उतनी हमें मिल जाए, नमक एट कर दें उसके अंदर, अगर आपको मेरी रसीपी पसंदाए तो इसको जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कॉमेंट करके बताएगा, कैपो कैसी लगी है, पनगी रैट किया है, मैंने इसके अं थोड़ा साम इस तरह से कुछ, ग्रेटर से कशक को ग्रेट करके तोड़ा सा इसमें डालेंगे, बहुत जादा नहीं डालेंगे, वनना इसका जो फ्लेवर जो बहुत जादा स्टॉंग होता है, अब ये देखे मैंने 3-4 टेबिल स्पूस के अंदर क्रीम का एड़ किया है, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, हमारा पालक पनीर जो है, वो अच्छे से हमारा हो चुका है, अब इसके बाद हम इसका दड़का तैयार करेंगे, क्योंकि हमने गार्लिक पालक पनीर ला रहे हैं, तो इसलिए हम इसके गार्लिक का दोबारा से बहुत अच्छे से जिससे सारा फ्लेवर इसमें कार्लिक का आए गई देखें मैंने तकरीवन 20-25 जवे लेसन के लिए थे इसको फाइन चॉप कर लिए और दो साबुक लाल मिर्च डाली इसके अंदर कर्लिक कर्लिक कर्ल्क